आज हम बनाएँगे dinner के लिए बहुत ही healthy रेसिपी, जिसे खाकर पेट तो भरेगा लेकिन मन नहीं भरेगा। जिसे बिल्कुल भी भूख नहीं है वो भी बड़े चाव से खाएगा। बच्चों से लेकर बड़ों तक पसंद आने वाला टेस्टी और healthy रेसिपी चलिए बनाना शुरू करते हैं। और हाँ, रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलिएगा। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए मूंग दाल। तो यहाँ पे मैंने मूंग दाल को भिगो के रखा था चार से पाँच घंटे। और इसके साथ लगेगा हमें पोहा। पोहा को हम एक बार वॉश करके लेंगे, इसको भिगोने की ज़रूरत नहीं होती है, तुरंत ही भीग जाता है। फिर इसको थोड़ा सा धो लेते हैं क्योंकि इसमें कुछ डस्ट होता है और इसे हमें थोड़ा सा सॉफ्ट भी करना है। पानी निकाल देते हैं। तो यहाँ पे पोहा भी तैयार है। चलिए अब हम मिक्सर का जार लेते हैं और उसमें डाल देते हैं मूंग दाल। और मूंग दाल के साथ ही डालेंगे जो हमने अभी धोकर रखा हुआ है वो पोहा। इस नाश्ते को आप सुबह में भी बना सकते हैं या फिर dinner के तौर पे पे ये तो परफेक्ट है। अगर आप वेट लॉस कर रहे हैं तब भी आप इसे बना सकते हैं क्योंकि मूंग दाल वेट लॉस में खाई जाती है। उसके बेनिफिट्स आप गूगल कर सकते हैं। मिर्च डाल दी थी मैंने, पीस लिया है, जितना हो सके उतना बारीक पीस लीजिएगा। देख सकते हैं परफेक्ट। थोड़ा सा पानी डाला था पीसते वक्त, ज़्यादा पानी का यूज़ ना करिएगा, बाद में हम पानी डालेंगे लेकिन पीसते वक्त आप ज़्यादा पानी ना डालिएगा क्योंकि ज़्यादा ही पतला हो जाएगा। तो अब हम इसमें डाल रहे हैं सूजी बाइंडिंग के लिए। सूजी डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन सूजी डालेंगे तो नाश्ते में एक बहुत ही बढ़िया टेक्सचर आएगा। आधा कटोरी सूजी डाला था, उसी कटोरी से आधा कटोरी दही डाला है। दही नहीं है तो आप छाछ भी डाल सकते हैं। और सेम कटोरी से आधा कटोरी हम इसमें पानी डालेंगे या फिर रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप पानी डाल दीजिएगा। पानी थोड़ा सा कम ज़्यादा हो सकता है क्योंकि हमने इसमें सूजी डाली है ना, तो सूजी पानी ऑब्जर्व करती है तो उस हिसाब से पानी थोड़ा सा कम ज़्यादा लग सकता है। मिलाते हैं अच्छे से। चलिए इसे अब हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे क्योंकि हमने इसमें सूजी डाली है तो सूजी फूलने के लिए थोड़ा सा वक्त लगता है। देख सकते हैं कम से कम पाँच मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह मिनट। हमने पाँच मिनट ही रखा क्योंकि हमें थोड़ी सी जल्दी है, झटपट बना रहे हैं। पाँच मिनट में भी सूजी अच्छे से फूल जाती है क्योंकि हमने इसमें बारीक वाली सूजी का यूज़ किया। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो आप उसे मिक्सी में एक बार चला लीजिएगा। थोड़ा सा ऊपर से मैंने इसमें पानी डाल दिया ताकि कंसिस्टेंसी एडजस्ट हो जाए। इसे हमें अच्छे से बारीक पीसना है, पीसते वक्त इस बात का ध्यान दीजिएगा। चलिए नमक डाल देते हैं टेस्ट के अनुसार। इसमें हम थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर भी डालेंगे। आप चाहे तो धनिया पाउडर, जीरा पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। मिलाते हैं। लाल मिर्च का पाउडर आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि हमने इसमें हरी मिर्च भी डाली थी।
लाल मिर्च का पाउडर डालने से, हल्दी पाउडर डालने से हमारे नाश्ते में कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। और इसमें हमने डाली है मूंग दाल। तो मूंग दाल का अपना कोई स्वाद नहीं होता तो उसको थोड़ा सा तीखा चटपटा सा बनाएँगे तो खाने में मज़ा आएगा। मिला दिया है अच्छे से, इसे हम तुरंत बना रहे हैं तो इसलिए हम इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डालेंगे। बेकिंग पाउडर डालना ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहें तो ना डालिएगा। लेकिन बेकिंग पाउडर डालने से हमारे नाश्ते में थोड़ी सी सी जाली आती है और वो फ्लफ़ी बनता है। पानी डाल दिया है बिल्कुल एक चम्मच के करीब। एक ही डायरेक्शन में मिलाएँगे, वो भी हल्के हाथ से। इसमें आप चाहे तो सफ़ेद तिल भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा बैटर तैयार है। चलिए अब गैस की तरफ़। गैस पर मैंने तवे को गर्म होने के लिए रख दिया। उस पर थोड़ा सा तेल डाला है, बिल्कुल थोड़ा सा डाल दीजिएगा। अगर आप वेट लॉस के लिए बना रहे हैं तो तेल ना डालिएगा, नॉन स्टिक का तवा यूज़ करिएगा तो चलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं, बिल्कुल जैसे हम उत्तपम बनाते हैं ना, थोड़ा सा मोटा, वैसे ही इसको बनाइएगा। और हाँ, इसके ऊपर अगर आप डालना चाहें तो सब्जियाँ भी बारीक कट करके डाल सकते हैं। मैं आज इसको ऐसे प्लेन ही बनाऊँगी। सब्जियाँ डाल दीजिएगा, पनीर ग्रेट करके डाल दीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनेगा और healthy भी बनेगा। तो यहाँ पे हमने फटाफट ऐसे ये नाश्ता बनाकर तैयार कर लिए हैं। देखते ही आपको पता लग रहा है कितना सॉफ्ट है। इसे आप टमाटर की चटनी के साथ या फिर इमली के चटनी के साथ, हरी मिर्च की चटनी के साथ भी खा सकते हैं। कुछ नहीं तो दही दीजिएगा, दही के साथ तो ये बहुत ही बढ़िया लगेगी। तो कैसी लगी आज की आपको इंस्टेंट healthy नाश्ता की रेसिपी? अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ अपने चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।